तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो केन्या कबड्डी लीग है, इसका भाई जो आज के दिन का फोर्थ मैच और टूर्नामेंट का भाई फिफ्टी फोर्थ मैच जो कि खेला जाएगा के यू एच के यू हॉक्स यानी कि भाई KUH versus जैकवात असैसिन्स यानी कि JKA के बीच में। तो इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा। यहाँ पर भाई कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको किसी भी हाल में मिस नहीं करनी चाहिए और वही इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको इस वीडियो में मैं बताने के लिए आया हूँ। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पहले आप वो ध्यान में रखिए, 20 लाख रुपए की जीएल लगी हुई है। इस जीएल की आपको 6 जीएल टीम्स मिलेंगी। वो कैसे मिलेंगी वो भाई आफ्टर लाइनअप्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। अभी मैं आपको क्यों नहीं दे रहा जीएल टीम वो भी बता देता हूँ। मान लीजिए कि ये ग्रैंड लीग लगी हुई है, ठीक है, यहाँ पर मैं 6 जीएल की टीम आपको अभी बना के दे दूं और उसमें मान लो एक या दो प्लेयर ऐसे कॉमन प्लेयर रहे जो आपको खेलता ही ना दिखे, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है अभी टीम देने का, फिर आपकी सारी की सारी टीम वेस्ट हो जाएंगी। और इसीलिए मैं बोल रहा हूँ फाइनल टीम्स टेलीग्राम पर मैं दूंगा, आफ्टर लाइनअप्स जब पता लग जाएगा दोनों टीम्स की क्या स्टार्टिंग सेवन है, तब इसके लिए आपको 6 जीएल की टीम मिल जाएंगी। जैसे कि अभी लास्ट मैच में आप देख सकते हो आपको मिली है, यहाँ पर आप देख सकते हो 6 जीएल की टीम मैंने आपको दे रखी है टेलीग्राम चैनल पर। कल की अगर बात करें तो ज़बरदस्त विनिंग आपके भाई ने करवाई थी। यहाँ पर आप रिजल्ट्स वगैरह सारी चीज़ें देख सकते हो। वन साइडेड विनिंग किसे कहते हैं वो लगातार मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पर इस मैच की बात करें उससे पहले एक बार पॉइंट्स टेबल पर नजर डालनी जरूरी है। यहाँ पर अगर बात करें तो सबसे पहले जैकवात असैसिन्स की बात करेंगे, 8 मैच में 7 जीत 1 हार, प्लस एक सौ बासठ का स्कोर डिफरेंस जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। और आठ और मतलब आठ मैच में से सात मैच जीतना भी बहुत बड़ी बात है और नंबर एक पर ये बने हुए हैं और अच्छे खासे स्कोर डिफरेंस के मार्जिन के साथ बने हुए हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखो KUH की टीम को, तो इनको आप देखोगे ना तो आपको दिखेगा इन्होंने भाई यहाँ पर 9 मैच खेले, 6 मैच जीते, 3 मैच हारे हैं, प्लस 34 का इनका स्कोर डिफरेंस है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब यहाँ से आपको क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें पता लगेंगी, KUH यहाँ पर नंबर 5 पर है और भाई ये है ना जीत तो रही है लेकिन थोड़े से क्लोज मार्जिन में जीत रही है, क्योंकि देखिए जिन टीम्स ने यहाँ पर 4 मैच जीते ना उनका भी स्कोर डिफरेंस ऑलमोस्ट इनके बराबर है और जिन टीम्स ने 4 मैच जीते ना उनका स्कोर डिफरेंस ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इनसे काफ़ी ज़्यादा है, ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो डबल भी है, ठीक है। तो ये एक आपको फ़र्क समझना पड़ेगा कि KUH की टीम बिल्कुल कम मार्जिन में जीत रही है, ठीक है। हालांकि इनका लक अच्छा चल रहा है, जीत रहे हैं, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा। और जैकवात असैसिन्स की टीम बहुत शानदार मार्जिन से लगातार जीत रही है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब यहाँ पर आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन से स्टार्ट करेंगे। एक चीज़ मैं आपको जैसे पहले बताया अभी भी बता देता हूँ, फाइनल टीम दोस्त टेलीग्राम पर ही मिलेगी, टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। अब चलिए भाई बात करते हैं स्टार्टिंग सेवन की। मैं यहाँ पर कंप्लीटली फेवर करूंगा, कंप्लीटली तो नहीं बट फेवर करूंगा जैकवात असोसिएशंस को। तो सबसे पहले भाई KUH टीम की स्टार्टिंग सेवन देखते हैं, उसके बाद देखेंगे जो हमारा जिस टीम को हम फेवर करेंगे जैकवात असोसिएशंस को। यहाँ पर अगर बात करें तो आपको एलवी नोटेनो दिखेंगे जो भाई बीच बीच में अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। जीएल में कैप्टनसी के सबसे बेहतरीन दावेदार में से एक रहेंगे, क्योंकि ऐसे प्लेयर्स का सिलेक्शन काफ़ी कम होता है और जीएल में या स्मॉल लीग में सीवीसी काफ़ी कम लोग ही लेके आते हैं। लेकिन अगर मान लो जैसा इन्होंने थर्ड लास्ट मैच में परफॉर्मेंस दी थी उस टाइप की परफॉर्मेंस यहाँ पर निकाल गए तो बहुत शानदार परफॉर्मेंस आपके लिए हो जाएगी। यहाँ पर आप देखोगे नो टैकल इन्होंने किया था। इसके अलावा एम अकोलोंगो, ये ऐसा प्लेयर है जिनके ऊपर काफ़ी कम लोगों का ध्यान है, लेकिन कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस कर रहा है, तो ये आपके लिए स्मॉल लीग में मस्ट पिक रहेगा। इवन भाई जीएल में आप इसे सीवीसी आई से भी ट्राई कर सकते हो। बीन एडेंडो की बात करें तो जीएल मिनी जीएल में आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक का काम कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो। ए ओया की बात करें तो ये भी लगातार लास्ट के चार मैचेज से कमाल कर रहे हैं, उससे पहले थोड़े से इनकंसिस्टेंट थे, लेकिन अब भाई यहाँ पर कंसिस्टेंसी भी दिखा रहे हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। सी सैमुअल की बात करें जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। बात करें अगर यहाँ पर KUH की टीम की तो इनके जीतने का एकमात्र कारण आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ वो है जेम्स कामेवती। अभी तक सिंगल ऐसा मैच नहीं गया जिसमें ये फ्लॉप हुए हों, लेकिन भाई ये सामने जो टीम है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो हो सकता है भाई इनके सामने इनकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी डिप हो, तो उस कंडीशन में आप अगर चाहो तो आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। जीएल में एक दो टीम में आप इन्हें ड्रॉप करने का रिस्क लीजिएगा, और सीवीसी तो मतलब बाकी जो चार टीम लो ना, चार मान लो आप छह टीम बना रहे हो जीएल की, तो चार टीम में इसे सीवीसी दीजिएगा, दो टीम में इसे ड्रॉप कर दीजिएगा, तो दो टीम वो चल जाएंगे अगर ये फ्लॉप हो गए, या फिर अगर ये हिट हुए तो वो चार टीम आपकी चल जाएंगे, ठीक है। तो ये ऐसी इस टाइप के कॉम्बिनेशन आपको चाहिए होंगे। के कडीमा की बात करें तो भाई यहाँ पर कंप्लीटली आउट ऑफ फॉर्म लग रहे हैं, बीच में भाई एक दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, उसके बाद दोबारा भाई वापस अपनी शैल में जा चुके हैं। अब यहाँ पर अगर बात करें इनकी जगह पर जे मो किटूटो, यहाँ पर भाई ये देखिए इस प्लेयर को है ना आप देखोगे हर मैच में थोड़ी सी एवरेज परफॉर्मेंस दे रहा है, बट आपके लिए एक ट्रंप कार्ड पिक का काम कर सकता है जीएल मिनी जीएल में दो परसेंट सिलेक्शन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। जैकवात असोसिएशंस की तरफ से बात करें तो भाई ये एक प्रॉपर टीम लग रही है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी एक ऐसा बड़ा नाम नहीं है जैसे जो अकेले दम पर मैच जिता रहा हो। हाँ परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन बेहतरीन आ रही है, लेकिन भाई कभी किसी की कभी किसी की। डी ओडियम्बो की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए इन्होंने लास्ट मैच में तेरह टच पॉइंट प्लस भाई छह टैकल पॉइंट और सॉरी पांच बोनस इन्होंने निकाले, तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस, गजब का प्लेयर हंड्रेड परसेंट ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा भाई बात करें बी ओचेंग की तो इन्हें भी आप जीएल मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर बात करें और तो कोई यहाँ से इनकी तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर दिखेगा नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन में ए ओडियोर आपको दिखेंगे जो लगातार अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। मैं यही बोल रहा हूँ भाई, ये एक टीम गेम की तरह टीम मतलब गेम को खेलते हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हो सारे प्लेयर्स अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, और उसमें नाम ए ओडियोर का भी आप ऐड कर सकते हो। डी मबाई की बात करें तो जीएल मिनी जीएल में रोटेशन के तौर पर ट्राई कर सकते हो, एवरेज परफॉर्मेंस दे रहे हैं, लेकिन भाई किसी भी मैच में अगर इनका दिन हुआ तो आपको अच्छी खासी विनिंग करवा सकते हैं।
जे किरागू की बात करें, अगेन भाई one of the best players में से एक बहुत ही शानदार प्लेयर, रेडिंग डिफेंस दोनों आपको करके देगा, बहुत ही शानदार प्लेयर, जरूर से ट्राई कीजिएगा। जे ओटेनो की बात करें लास्ट मैच में तो इन्होंने भाई यहाँ पर तीन टैकल चार टच पॉइंट निकाले, बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। सी मगेटो की बात करें, अगेन भाई बेहतरीन प्लेयर है, लगातार आपको अच्छा करते दिखेगा। लास्ट मैच में आप देख सकते हो सिक्सटी थ्री पॉइंट, उससे पहले भी अच्छी परफॉर्मेंस है, रह रह के आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस देते दिखेंगे। जीएल मिनी जीएल के लिए मस्ट टॉपिक रहेंगे, या फिर पाँच दो का कॉम्बिनेशन बना रहे हो आप जेकेए के फेवर में तो उस कंडीशन में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। टीम की बात करें तो चलिए अब मैं आपको टीम भी बना के दिखाता हूँ, उससे पहले टेलीग्राम की बात कर लेते हैं। टेलीग्राम चैनल आपको आखिर ज्वाइन कैसे करना है वो जानना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। तो देखिए सबसे पहला जो तरीका है वो होता है भाई डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक के थ्रू आप जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। अगर मान लो बाई चांस लिंक वर्क नहीं कर रहा डिस्क्रिप्शन वाला तो आपको क्या करना है वो भी आपको बताता हूँ, ठीक है। मान लो कि अगर बाई चांस लिंक वर्क नहीं कर रहा तो आपको क्या करना है, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाना। कमेंट बॉक्स तो आप सभी लोगों को पता ही होगा, तो कमेंट बॉक्स में जाके भाई आपको वहाँ पर जो फर्स्ट कमेंट है ना वहाँ पर लिंक मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर मान लो वो भी वर्क नहीं कर रहा तो आप क्या कर सकते हो, फिर आपको सर्च करना है at the rate K P M team, सिर्फ आपको इतना लिखना है at the rate K P M team, और आपको यहाँ पर जो है टीम दिखेगी ना, ये भाई आप देख सकते हो, सॉरी ये जो चैनल दिखेगा ना ये आप देख सकते हो, इसी के ऊपर आपको टीम मिलने वाली है, ठीक है। ये चैनल, बाकी जो नीचे तीन चैनल दिख रहे हैं कंप्लीटली फेक चैनल है, इनके ऊपर आपको नहीं जाना, इसी चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। अब अगर बात करें भाई टीम की, चलिए मैं आपको टीम बना के दिखाऊं। जे किरागो हमारी टीम में रहेंगे, जे ओटेनो हमारी टीम में रहेंगे। इसके अलावा ए ओटेनो को आप अपनी टीम में रख सकते हो, बट यहाँ पर मैं एम अकोलोंगो को अपनी टीम में लेकर चलूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करते हैं, यहाँ पर भाई ए ओडियोर हमारी टीम में रहेंगे, इसके अलावा ए ओवा हमारी टीम में यहाँ से रहने वाले हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पर भाई, अगर आप चाहो तो ए ओवा को ड्रॉप भी कर सकते हो। यहाँ से फिर आप क्या करोगे, यहाँ पर डैनियल ओडियम्बो को अपनी टीम में रखिएगा, जेम्स कामेवती को अपनी टीम में रखिएगा। अब यहाँ से आपको जो एक प्लेयर जो मैं आपको बता रहा था, अगर आप पाँच दो का रेशियो बना रहे हो तो आप सी मगेटो को ले लीजिएगा, अगर आप पाँच दो का रेशियो नहीं बना रहे हो तो भाई आप ए ओवा को ले लीजिएगा, ठीक है। सी वी सी की बात करते हैं तो कैप्टनसी यहाँ पर भाई जेम्स कामेवती को देंगे। वीसी की अगर बात करें तो मैं अपनी टीम में वीसी डैनियल ओडियम्बो को देने वाला हूँ। एक और अच्छे ऑप्शन की बात करूँ तो यहाँ पर जे किरागू आपके लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। इसके अलावा भाई ए ओडोर को आप ट्राई कर सकते हो, ए ओया को ट्राई कर सकते हो। मतलब ये ऐसे प्लेयर जिन्हें आप जीएल मिनी जीएल में प्लस स्मॉल लीग में भी रिस्की वीसी की तरह ट्राई कर सकते हो। टीम प्रीव्यू की बात करें तो आपके सामने कोई भी अगर चेंजमेंट होता है तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल पर मैं देने वाला हूं, तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिलेगा। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो का कोई भी पार्ट आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिएगा, टीम को सेव करके रख लीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।